Yes, hello students, previous lecture में हम METALS AND NON-METALS में Metallurgy के बारे में स्टडी कर रहे थे, ठीक है ना। तो आज हम उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। यहाँ पर Metallurgy के अंदर हम रिफाइनिंग uh, वाला जो स्टेप्स है वो हमारा रिमेनिंग था। तो लास्ट क्लास में हमने थर्ड स्टेप के बारे में पढ़ा था, जिसमें हम मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं उसके कॉन्सेंट्रेटेड ओर से, जिसमें हमने रोस्टिंग पढ़ा, फिर कैल्सिनेशन पढ़ा, उसके बाद हमने यहाँ पर केमिकल रिडक्शन पढ़ा था। ओके, तो रिडक्शन के बारे में हमने पढ़ लिया था। तो रिडक्शन से हमें मेटल्स मिलती है, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन हमने पढ़ा था लास्ट में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पर जो फोर्थ स्टेप है Metallurgy की, वो फोर्थ स्टेप है refining of metals, refining of metals, ठीक है। जो आपको प्योर मेटल, जो, जो मेटल आपको मिलती है, जो थर्ड स्टेप से, मतलब रिडक्शन के बाद जो मेटल्स मिलती है वो क्रूड मेटल होती है। क्रूड मेटल मतलब जिसे कच्चा माल बोलते हैं हम उसको, ठीक है ना। तो उसको रिफाइन किया जाता है, मतलब अगेन उसको प्यूरिफाई किया जाता है। प्यूरिफाई का मतलब होता है कि उसके अंदर हम जो कुछ इम्प्योरिटीज़ रह जाती हैं, सम इम्प्योरिटीज़ में remain in the crude metal, ठीक है ना, इन दी थर्ड स्टेप। तो उसको रिमूव करने के लिए हम यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप इन्वॉल्व करते हैं, जिसको बोलते हैं रिफाइनिंग ऑफ मेटल, ठीक है। क्या बोला जाता है इसको? रिफाइनिंग ऑफ मेटल। मतलब यहाँ पर जो है, मतलब ये लिखेंगे इसके अंदर metals obtained from, obtained from reduction of metal oxide, metal oxides have some impurities, some impurities, ठीक है, some impurities, so we need to, we need to remove them, we need to remove them, ठीक है। तो उनको हमें रिमूव करना पड़ेगा। तो जो मेटल हमें मिलती है थर्ड स्टेप से, उसको हम क्या बोलते हैं? क्रूड मेटल। क्या बोलते हैं उसको? तो हम उसको क्या बोलते हैं? मेटल्स को क्रूड मेटल बोलते हैं, जो यहाँ पर हमें मिलती है। ये मेटल कौन सी होती है आपकी? क्रूड मेटल, ठीक है। जो थर्ड स्टेप से हमें मिलती है, जैसे कि इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग हुई, या फिर आपका क्या सिंपल हीटिंग से हो गया, या फिर रिड्यूसिंग एजेंट के थ्रू हम मेटल को ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट मेथड्स हैं, some important methods कौन कौन से मेथड्स हम इन्वॉल्व करते हैं इसके अंदर? फर्स्ट मेथड इसके अंदर हम यूज करते हैं यहाँ पर लिक्वेशन। लिक्वेशन और इसको लिक्विफैक्शन भी बोला जाता है, ठीक है। जनरली लिक्वेशन और लिक्विफैक्शन किसके लिए किया जाता है? जो फ्यूजिबल METALS होते हैं, ठीक है, जो इजीली लिक्विड में चेंज हो जाती है, लेकिन जो यहाँ पर आपकी इम्प्योरिटीज होती है वो लिक्विफाई नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है लिक्वेशन मेथड के अंदर क्या करते हैं हम, METALS जो होती हैं फ्यूजिबल METALS होती हैं, कैसी होती है? फ्यूजिबल METALS. METALS कैसी होती है? फ्यूजिबल METALS होती है। और इसके अंदर नॉन फ्यूजिबल क्या होती है? इम्प्योरिटीज होती है। नॉन फ्यूजिबल क्या होती है इसके अंदर? इम्प्योरिटीज होती है। नॉन फ्यूजिबल इम्प्योरिटीज इसके अंदर प्रेजेंट होती है, ओके, नॉन फ्यूजिबल इम्प्योरिटी, ठीक है। मतलब जो आपकी जो मेटल है वो तो मेल्ट हो जाएगी, एलिमेंट जो मेटल से तो क्या हो जाएगी, मेल्ट हो जाएगी, और इम्प्योरिटीज जो है वो मेल्ट नहीं होगी, ठीक है। तो जैसे हमारे पास इसके अंदर उन METALS को इसके अंदर प्यूरिफाई किया जाता है जिनका मेटल, जो METALS कैसी हो सकती है, फ्यूजिबल होती है या फिर मेल्ट हो जाती है, लेकिन नॉन फ्यूजिबल इम्प्योरिटीज, जो इम्प्योरिटीज होती है वो मेल्ट नहीं होती है। तो हम इसके अंदर किनका करते हैं, जैसे कि टिन, लेड, बिस्मथ एटसेट्रा, इन METALS को हम, इन METALS को हम यहाँ से सेपरेट करते हैं, प्यूरिफाई करते हैं, ठीक है। तो इसमें METALS हैं, ये फ्यूजिबल METALS होती हैं, और नॉन फ्यूजिबल इम्प्योरिटीज़ जो है वो सॉलिड स्टेट में ही रह जाएगी, उनको हम इस मेथड से सेपरेट नहीं कर सकते इम्प्योरिटीज़ को। तो लिक्विशन मेथड क्या हो गया आपका, लिक्विफैक्शन, जिसमें metals tend to liquefy but impurities can not convert into the liquid form, ठीक है। मतलब ये फ्यूजिबल नहीं होती, फ्यूज नहीं होती है, ठीक है। सेकंड मेथड जो इसके अंदर हम यूटिलाइज करते हैं वो है हमारा यहाँ पर डिस्टिलेशन। डिस्टिलेशन डिस्टिलेशन में हम क्या करते हैं, सिंपल डिस्टिलेशन का प्रोसेस आप लोग जानते हैं। डिस्टिलेशन में क्या होता है, टू सब्सटेंस होते हैं, एक वोलेटाइल सब्सटेंस होता है, एक नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस होता है। तो वोलेटाइल सब्सटेंस का बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, लो, एंड जो नॉन वोलेटाइल का सब बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, हाई, या फिर हम बोलेंगे कि वो बॉइल ही नहीं होगी, ठीक है ना। तो इस तरह से हम बोलेंगे। तो यहाँ पर उन METALS का डिस्टिलेशन की इसकी डिस्टिलेशन किया जाता है जो METALS कैसी होती हैं, वोलेटाइल METALS. किसके लिए किया जाता है इसको, volatile metals can be refined, ठीक है। वोलेटाइल METALS कौन कौन सी होती है, जैसे कि जिंक, कैडमियम, जिंक होती है, कैडमियम होता है, मरकरी होता है एटसेट्रा। इन METALS को हम प्योर करते हैं किससे, डिस्टिलेशन मेथड से। तो यहाँ पर इम्प्योरिटीज़ क्या होती है, वेपर में चली जाती हैं, वेपर फेज में चली जाती है, और इनको हम कलेक्ट कर लेते हैं कंडेंसर की हेल्प से, कूल करके वापस हम सेपरेट कर लेते हैं। और इम्प्योरिटीज़ होती है, इम्प्योरिटीज़ कैसी होती है इसके अंदर, इम्प्योरिटीज़ जो होती है वो यहाँ पर कैसी होती है, नॉन वोलेटाइल। ये कैसी होती है यहाँ पर, इम्प्योरिटीज़ जो होती है वो नॉन वोलेटाइल होती है, Non volatile impurities present होती है इसके अंदर, ठीक है। तो नॉन वोलेटाइल इम्प्योरिटी होगी तो ऑब्वियसली वो आपकी उसमें, अम, वेपर में चेंज नहीं होगी, ठीक है ना। बाकी आपकी जो मेटल है वो वेपर में चेंज हो जाती है। डिस्टिलेशन जो पढ़ा है आप लोगों ने वही डिस्टिलेशन होता है प्रोसेस, लेकिन यहाँ पर जो है असेंबली एक डिफरेंट असेंबली होती है, मेटल की जैकेट की बनी होती है, ठीक है। नेक्स्ट इसके अंदर मेथड हम यूज़ करते हैं, इसके अंदर, अ, हमारा यहाँ पर जनरली जो, जो, अ, नेक्स्ट मेथड हम लिखेंगे इसके अंदर zone refining, zone refining, okay, zone refining. Zone refining हम उसके लिए करते हैं जिसमें हमें हाई हाई प्योरिटी वाली मेटल चाहिए, जैसे कि सेमीकंडक्टर्स, ठीक है। तो सेमीकंडक्टर मेटल हमें चाहिए, तो हाई प्योरिटी वाली मेटल को ऑब्टेन करने के लिए जॉइन, जोन रिफाइनिंग किया जाता है। तो जैसे कि हमारे पास सेमीकंडक्टर्स बनाई जाती है, सेमीकंडक्टर डिवाइस के लिए, सेमीकंडक्टर्स बनाने के लिए हमें यहाँ पर क्या चाहिए, हाई प्योरिटी वाली मेटल चाहिए, जिस, जिससे कि सेमी METALS होती है हमारी सेमीकंडक्टर्स। सेमीकंडक्टर्स कैसे होते हैं हमारे, हाई प्योरिटी वाले होते हैं। तो हाई प्योरिटी वाली एलिमेंट हमें ऑब्टेन करने के लिए हम इस मेथड को यहाँ पर अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर, अ, जैसे कौन-कौन से आपके सेमी METALS होते हैं, जैसे कि जर्मेनियम हो गया, ठीक है, germanium, silicon, boron, gallium, indium, ठीक है। इन सेमीकंडक्टर्स को प्यूरिफाई करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं जोन रिफाइनिंग को। जोन रिफाइनिंग में अब एक्चुअली होता क्या है कि यहाँ पर, अ, METALS होती हैं वो फ्यूजिबल होती है, ठीक है। METALS यहाँ पे बोलेंगे इजीली वो फ्यूज होने की टेंडेंसी रखती है, या फिर हम बोलेंगे कि मेल्ट होने की टेंडेंसी भी रखती, रखती है, ठीक है ना। मेल्टिंग का मतलब क्या है यहाँ पर, मेल्टिंग का मीनिंग यही होता है इसके अंदर कि आपकी जो मेटल है वो कैसी हो जाएगी, यहाँ पर मोल्टन जोन में चली जाएगी, मेल्ट हो जाएगी, ठीक है ना। मो-, मेटल क्या हो जाएगी, मेल्ट हो जाएगी। तो जैसे इम्प्योर मेटल की रोड होती है जिसके अंदर इम्प्योरिटीज प्रेजेंट होती है, तो इम्प्योर मेटल की रोड हम इसके अंदर लेते हैं, जैसे कि इम्प्योर मेटल की रोड है, ठीक है। और यहाँ पर नीचे एक हीटिंग जोन वाली जो प्लेट्स होती है, हीटिंग प्लेट्स लगी होती है यहाँ पर इस तरह से, ये हीटिंग प्लेट्स हैं, ये हीटिंग प्लेट्स हैं यहाँ पर इस तरह से, ठीक है, ये लगी होती है। और इसमें हम एक इनर्ट एटमॉस्फेयर यहाँ पर अप्लाई करते हैं। क्या करते हैं, इनर्ट एटमॉस्फेयर। ये हीटिंग जोन है, ठीक है, यहाँ से रोड निकलेगी तो इसके अंदर क्या होगा, जो आपकी मेटल है, जो मेटल है मतलब ये जो एलिमेंट है, ये मेटल क्या हो जाएगा आपका, मेल्ट होगा इसके अंदर, ठीक है। मेल्ट होगा तो इम्प्योरिटी तो यहीं रह जाएगी और ये इसके अंदर से बाहर निकल जाती है, ठीक है। मेटल तो यहाँ पर जो आपकी मेटल डिजायर्ड मेटल तो क्या हो जाएगी, मेल्ट हो जाएगी, ठीक है ना, मेल्ट हो जाएगी, और जो रिमेनिंग जो इम्प्योरिटीज है वो इम्प्योरिटीज इसके अंदर कॉन्सेंट्रेट हो जाती है, ठीक है।
तो इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं। ये रोड है, ये हीटिंग प्लेट्स हैं, हीटिंग प्लेट्स के बीच में से इसको हम रोटेट करेंगे, इधर से उधर कैरी फॉरवर्ड करेंगे तो क्या होगा, जैसे जैसे हॉट एनवायरनमेंट में आएगी रोड तो वहाँ पर इस पर्टिकुलर जोन, जोन रिफाइनिंग इसको क्यों बोला है, इस पर्टिकुलर जोन के अंदर ही रिफाइनिंग होगी, यहाँ पर रिफाइनिंग होगी, समझ में आ गया। तो इन जोन से जब ये रोड पास होगी तो वहाँ पर जो मेटल है वो क्या हो जाएगी, मेल्ट होगी, ठीक है ना, और सेपरेट हो जाएगी और इम्प्योरिटी इसी के अंदर रह जाएगी, कॉन्सेंट्रेट हो जाती है, अलग से वो कॉन्सेंट्रेट हो जाती है, या फिर हम बोलेंगे कि सेपरेट हो जाती है सॉल्यूशन के अंदर से। ओके, तो इसको बोलते हैं हम जोन रिफाइनिंग। कौन सी मेटल के लिए किया जाता है जनरली, ये आपका germanium, silicon, boron, gallium, indium के लिए अप्लाई किया जाता है। नेक्स्ट इसके अंदर मेथड है हमारा, जो फोर्थ मेथड है वो है इलेक्ट्रोलाइटिक या फिर इलेक्ट्रो रिफाइनिंग। इलेक्ट्रो रिफाइनिंग या रिफाइनिंग बाय इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू रिफाइनिंग कैसे करते हैं हम इसके अंदर, तो इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके हम रिफाइनिंग करते हैं, ठीक है। जनरल मोस्टली जो मेटल है इसके लिए यूज़ की जाती है, मतलब रिफाइनिंग में, अ, उन METALS को यूज़ करते हैं, हमें हाई प्योरिटी वाली मेटल को चाहिए, हमें हाई प्योरिटी वाली मेटल को कलेक्ट करना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग जो होती है जनरली इसके अंदर कुछ बातों का हमें ध्यान रखना पड़ता है। किन किन बातों का हमें ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पर देखो, अ, सबसे पहले हम बात करते हैं इसके अंदर सेम मेटल का ही तो एनोड लिया जाता है, सेम मेटल का ही तो एनोड लेते हैं और सेम मेटल का ही हम कैथोड लेते हैं। सेम मेटल का ही एनोड लिया जाता है एंड सेम मेटल का ही यहाँ पर कैथोड लिया जाता है। साथ में जो इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं सेम मेटल का ही क्या लेते हैं हम इसके अंदर, इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं। सेम मेटल का ही क्या लेते हैं हम इसके अंदर, इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं। ओके, तो देखो इसके अंदर क्या किया जाता है जनरली, इसके अंदर हम कौन-कौन से मेटल को सेपरेट कर सकते हैं जिनकी रिक्वायरमेंट हमें आ, मतलब प्योरिटी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। जैसे कि हमारे पास यहाँ पर एग्जांपल जैसे कि कौन-कौन से मेटल को रिफाइन कर सकते हैं, जैसे कि कॉपर है, जिंक है, टिन है, ठीक है, आपका निकल है, सिल्वर है, गोल्ड है, एटसेट्रा। इन METALS को, बिकॉज हाई प्योरिटी वाली मेटल हमें कलेक्ट करनी है इनसे, तो हमें यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग करनी पड़ती है। तो क्या होता है इसके अंदर प्रोसेस के अंदर, देखो बच्चों, एक यहाँ पर ये मेटल का कंटेनर होता है, जैकेट होता है इसके अंदर। तो इसके अंदर हम यहाँ पर क्या करते हैं, दो इलेक्ट्रोड लगाते हैं। इस तरह से हमने टू इलेक्ट्रोड्स लगा दी यहाँ पर। एक इलेक्ट्रोड होता है इम्प्योर मेटल का, ठीक है, और इनको हम कनेक्ट कर देते हैं बैटरी की हेल्प से। किससे कनेक्ट कर दिया हमने इसको, बैटरी की हेल्प से।
ठीक है, ये नेगेटिव बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल है तो इसको बोलेंगे हम कैथोड। ये क्या है आपका? कैथोड है। ये आपका क्या है? एनोड, because ये पॉजिटिव टर्मिनल से है, ये पॉजिटिव है नेगेटिव, तो ये आपका क्या हो जाएगा बेटा? Anode. Okay, anode positively charge होता है। ठीक है, यहाँ पर जो एनोड है, एनोड किसका लेते हैं हम? इम्प्योर मेटल का लेते हैं। किसका लेते हैं? इम्प्योर मेटल का। अगर हम कॉपर को यहाँ पर अगर रिमूव, कॉपर को प्योर कर रहे हैं तो प्योर इम्प्योर कॉपर का हम क्या लेंगे यहाँ पर? एनोड लेते हैं, और प्योर कॉपर का हम क्या लेंगे इसके अंदर? कैथोड लेंगे। ओके, प्योर कॉपर का हम क्या लेंगे इसके अंदर? कैथोड लेंगे, और इम्प्योर मेटल, मेटल का लेंगे हम इसके अंदर एनोड। ओके, अब इसमें जो इलेक्ट्रोलाइट हम फिल करते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट फिल करते हैं वो किसका? अब इम्प्योर मेटल है, इम्प्योर मेटल है तो ये कैसा होगा? थिक होता है। मतलब आपका जो यहाँ पर होगा ये एनोड कैसा होगा? थिक होगा, ठीक है, मोटा है, ये थिन है, ये थिक होगा, ये थिक होगा, और ये कैसा होगा? थिन, ये काफी पतला होगा, वायर जैसा होगा बिल्कुल, और ये एक रोड के जैसा होगा, बड़ी सी रोड उसके जैसा होगा, थिक होता है, ठीक है ना। और इसके अंदर एक इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन फिल करते हैं, वो भी सेम मेटल का ही भर इसके अंदर फिल किया जाता है। सेम मेटल का इलेक्ट्रोलाइट कौन सा फिल करेंगे इसके अंदर? कॉपर सल्फेट, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट हम इसके अंदर कौन सा फिल करेंगे? इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट क्यों ऐड किया जाता है? सर्किट को कंप्लीट करने के लिए, कंडक्शन के लिए। इलेक्ट्रोलाइट हम लेते हैं इसके अंदर कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट का aqueous solution, copper sulphate solution हम इसके अंदर यूज करते हैं। ओके, अब जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे, जैसे हम स्विच ऑन करेंगे तो यहाँ पर देखो सॉल्यूशन के अंदर कॉपर टू प्लस आयन थे ऑलरेडी बेटा इसके अंदर, ऐसा नो, तो सॉल्यूशन के अंदर यहाँ पर C U two plus ion थे, C U two plus ion थे कॉपर यहाँ पर सॉल्यूशन के अंदर। जैसे ही स्विच ऑन करते हैं तो सॉल्यूशन वाले कॉपर प्लस टू आयन कहाँ चले जाते हैं? कैथोड पर जा करके क्या हो जाते हैं? रिड्यूस हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखो एट कैथोड, कैथोड पर क्या होगा? रिएक्शन होगी कौन सी? C U two plus ion accept two electron from the cathode and get convert into the copper. ये यहाँ पर आकर के सॉल्यूशन स्टेट से क्या हो गई, एक्वस फेज से किसमें चेंज हो गया, ये सॉल्यूशन मतलब ये सॉलिड स्टेट में चेंज हो जाता है। ओके, सॉलिड में चेंज और इसके ऊपर डिपॉजिट हो गया। अब जैसे ही ये कॉपर टू प्लस आयन यहाँ पर जाकर के डिपॉजिट होते हैं, जैसे ही डिपॉजिट होते हैं सॉल्यूशन के अंदर कॉपर प्लस टू आयन की डेफिशिएंसी होगी, तो इसको फुलफिल करने के लिए जैसे ही ये यहाँ पर रिड्यूस होते हैं सेम टाइम इस इम्प्योर रोड से, इस इम्प्योर रोड से कॉपर आयन बाहर आएँगे। कॉपर आयन कहाँ आएँगे? बाहर इस सॉल्यूशन में आएँगे, अपने दो इलेक्ट्रॉन किसको दे करके?
इस एनोड को दे करके बाहर आके सर्किट को दे दिए, इलेक्ट्रॉन इधर से होते हुए यहाँ आएँगे, इस सर्किट को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। जैसे ही यहाँ पर आएँगे सी you two plus, तो अपने दो इलेक्ट्रॉन किसको दे दिए इन्होंने, इस इलेक्ट्रोड को दे दिए और सर्किट से होते हुए यहाँ पर आते हैं, ठीक है। ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलता रहता है। तो एनोड पर क्या होगा यहाँ पर, एट एनोड, एनोड पर क्या होगा बेटा, इसके अंदर एनोड पर क्या होगा, कॉपर जो मेटल है, कॉपर मेटल क्या करेगी यहाँ पर, सी you metal क्या करेगी, जो सॉलिड फॉर्म में थी ये टू इलेक्ट्रॉन लूज करेगी और C you two plus aqueous में चली जाती है by losing two electron. Okay, two electron lose करके कॉपर टू प्लस आयन मतलब सॉल्यूशन स्टेट में आ जाते हैं और आपका जो मेटल है वो ऑक्सीडाइज हो रहा है। यहाँ पर मेटल क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। तो बात यह है इसमें सोचने वाली कि हम इसके अंदर यहाँ पर सेम मेटल का इलेक्ट्रोलाइट क्यों लेते हैं, because अगर दूसरी मेटल का इलेक्ट्रोलाइट लेंगे तो सॉल्यूशन के अंदर से जो इलेक्ट्रोलाइट के अंदर मेटल आयन होगा वो भी जा कर के यहाँ पर रिड्यूस हो सकता है, तो आपको प-, कभी भी इसके अंदर प्योर मेटल नहीं मिलेगी। ओके, तो इस मेथड से हम यहाँ पर मेटल को प्योर करते हैं और हमें यहाँ पर अल्ट्रा प्योर मेटल मिलती है, अल्ट्रा प्योर, ठीक है। और इम्प्योरिटीज़ जो होती है धीरे धीरे यहाँ पर देखो ये जो एनोड है, इस एनोड का साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ये छोटा होता जाएगा और इसकी जो इम्प्योरिटीज़ है, इसकी जो इम्प्योरिटीज़ यहाँ पर नीचे जा करके गिरने लगेगी, इस पर्टिकुलर इस एनोड के नीचे ही यहाँ पर मिलेगी। तो इसको बोला जाता है जो mud black thick viscous liquid हमें मिलता है, इसको बोला जाता है बेटा एनोड मड। क्या बोला जाता है इसको, एनोड मड। मड जैसा होता है इसलिए बोला जाता है इसको एनोड मड, ठीक है। ब्लैक थिक विस्कस, इसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट थिंग्स प्रेजेंट हो सकती है, जैसे कि इसके अंदर गोल्ड के पार्टिकल भी हो सकते हैं समटाइम, इसके अंदर कुछ और भी हो सकता है, प्लेटिनम हो सकता है, सिल्वर हो सकता है, ठीक है। तो वो यहाँ पर आकर के रिड्यूस, इसके अंदर नीचे जाकर के सेटल हो जाते हैं, उनका रिडक्शन नहीं होगा, ऑक्सीडेशन नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर ये इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन यहाँ पर कराया जाता है METALS का। तो ये काफ़ी, अ, इम्पोर्टेंट है कि इसमें हम सेम मेटल का इलेक्ट्रोड, सेम मेटल का कैथोड क्यों लेते हैं, ठीक है ना। तो इसको ये आपकी जो Metallurgy के अंदर रिफाइनिंग स्टेप्स हैं, रिफाइनिंग की जो स्टेप है वो कंप्लीट हो गई है। अ, इसके अंदर एक और यहाँ पर हमारे पास मेथड है, वो है हमारा केमिकल रिफाइनिंग। ओके, तो केमिकल रिफाइनिंग के बारे में भी हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। केमिकल रिफाइनिंग, ठीक है, केमिकल रिफाइनिंग। तो केमिकल रिफाइनिंग जो होती है जनरली उन METALS के लिए किया जाता है जो मेटल आपका एक सोल्यूबल, अ, सॉरी, एक वोलेटाइल कंपाउंड बनाता है अवेलेबल रिएजेंट के साथ। एक यहाँ पर वोलेटाइल कंपाउंड बनाता है जो रिएजेंट प्रेजेंट होता है, जिस रिएजेंट के साथ हम इसको यूज़ करते हैं, तो उनका किया जाता है यहाँ पर इसके अंदर केमिकल रिफाइनिंग, मतलब रिफाइनिंग बाय केमिकल्स। अब जो वोलेटाइल कंपाउंड है, जो वोलेटाइल कंपाउंड है वो इजीली क्या हो जाता है, डिकम्पोज हो जाता है, तो उसको रिकवर भी कर सकते हैं हम यहाँ पर इजीली। तो इसके अंदर, अ, चाहो तो लिख लेंगे हम इसके अंदर point number one, the metal should form, should form, metal should form volatile, volatile compound with given reagent, okay, with reagent. जो रिएजेंट हमने लिया है, जो केमिकल हमने लिया है, उसके साथ क्या बनाना चाहिए, वोलेटाइल कंपाउंड बनाना चाहिए। बट ये वोलेटाइल कंपाउंड वापस से डिकम्पोजेबल भी होता है, ठीक है। तो volatile compound, volatile compound should be decomposable, ठीक है, ये डिकम्पोजेबल होना चाहिए जिससे हमें वापस से रिएजेंट मिल जाए। जो रिएजेंट हमें यहाँ पर अप्लाई किया था वो रिएजेंट हमें यहाँ पर वापस ऑब्टेन हो जाए। तो इसके अंदर हम करते हैं यहाँ पर, जैसे कि फर्स्ट मेथड है, इसके अंदर हम लेते हैं वो होता है हमारा मॉन्ड प्रोसेस, ठीक है। तो फर्स्ट मेथड इसके अंदर जो लेते हैं वो है हमारा extraction of nickel, Mond's process, ठीक है, मॉन्ड्स प्रोसेस, ठीक है। ये किसके लिए किया जाता है, निकल, इसमें निकल का एक्सट्रैक्शन करते हैं। किसके लिए किया जाता है ये, निकल, निकल मेटल को सेपरेट प्यूरिफाई करने के लिए इस मेथड को करते हैं हम यहाँ पर। तो इसके अंदर क्या होता है, सबसे पहले हम कार्बन, अ, कार, अ, कार्बन मोनोऑक्साइड का यहाँ पर क्या बनाते हैं, कंपाउंड, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड हमें चाहिए। तो निकल जो है, अ, एच टू ओ, सबसे पहले हम यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बनाएँगे। तो एच टू ओ के साथ हम कार्बन को हीट करते हैं हाई टेम्परेचर पर, जिससे यहाँ पर क्या बनेगी, water gas, C O plus H two, C O plus H two, ये वाटर गैस का फॉर्मूला होता है। हीट किया जाता है इसको हाई टेम्परेचर पर वाटर के साथ कार्बन को, मतलब यहाँ पर जो कोक है, कोक के साथ वाटर मतलब वाटर हमने लिया, उसको हाई टेम्परेचर पर हीट करते हैं तो यहाँ पर क्या बनती है, वाटर गैस बनती है, ठीक है, सी ओ प्लस एच टू, इसको वाटर गैस भी बोला जाता है, ठीक है। अब इस वाटर गैस के अंदर हम यहाँ पर इसके अंदर जो कार्बन मोनोऑक्साइड है, ठीक है ना, तो इस कार्बन मोनोऑक्साइड को निकल मेटल के साथ, ठीक है, यहाँ पर निकल जो सॉलिड मेटल है इसके साथ हम यहाँ पर इसको रिएक्शन कराते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, तो ये किसमें चेंज हो जाता है, निकल कार्बोनिल में चेंज हो जाता है, N I C O whole four, एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनता है। कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कैसा होता है, ये आपका ये गैसियस फॉर्म में होता है, ये किसमें होता है, गैसियस फॉर्म में होता है। तो यहाँ पर इसको बैलेंस फोर सी ओ आ जाएगा, इसको बोलते हैं निकल कार्बोनिल। क्या बोलते हैं इसको, निकल कार्बोनिल, या फिर बोल देंगे इसको आ, निकल कार्बोनिल ही बोल दो इसको, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। या टेट्रा कार्बोनिल निकल भी बोला सकता है इसको, कार्बोनिल ग्रुप हो गया, टेट्रा कार्बोनिल निकल या निकल कार्बोनिल भी बोल सकते हैं, ठीक है, ये कॉमन नेम है। अब लेकिन जो निकल कार्बोनिल बना है, इस निकल कार्बोनिल को अगेन यहाँ पर देखो, इसको ये 50 डिग्री सेल्सियस पर ही रिएक्शन कर लेता है, लेकिन ये जो निकल कार्बोनिल बना है N I C O whole four, ये जो बना है इसको हम यहाँ पर अबाउट 200 डिग्री सेल्सियस पर अगेन हीट करते हैं।
200 डिग्री सेल्सियस पर इसको हीट करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पर, निकल एंड फोर सी ओ कार्बोनिल, मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड गैस वापस से रिलीज हो जाती है और आपकी सॉलिड मेटल हमें ऑब्टेन हो जाएगी। क्यों? देखो अब इंप्योरिटी सेपरेट करनी थी, इसके अंदर इंप्योरिटी थी, अब वो इंप्योरिटीज कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्शन नहीं करती, तो इंप्योरिटी तो यहीं रह जाएगी, मतलब वो आपका कॉम्प्लेक्स कंपाउंड नहीं बनाएगी, गैसियस कंपाउंड नहीं बनाएगी। इस गैसियस कंपाउंड को नहीं बनने से क्या होगा, इंप्योरिटीज तो वहीं रह जाएगी, और इस गैस को हमने बाहर निकाल लिया, फिर अलग से इसको क्या कर दिया हमने, हीट किया, जिससे हमें निकल मेटल यहाँ पर अलग हो जाती है और आपका कार्बन मोनोऑक्साइड गैस अगेन क्या हो जाएगी, रिलीज हो जाएगी। तो ये मॉन्ड्स प्रोसेस, इसमें निकल का एक्सट्रैक्शन किया जाता है। सेकेंड मेथड इसके अंदर वॉन, वॉन आर्कल मेथड, ठीक है, वॉन आर्कल मेथड, ठीक है। तो वॉन आर्कल मेथड जो होता है, इसको हम टाइटेनियम के लिए यूज़ करते हैं। किसके लिए यूज़ करते हैं इसको? टाइटेनियम के लिए यूज़ किया जाता है। टाइटेनियम मेटल को प्यूरिफाई करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पर आयोडीन का लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर टाइटेनियम की रिएक्शन किससे कराते हैं हम, मतलब इम्प्योर टाइटेनियम है, ये इम्प्योर टाइटेनियम है, इसकी रिएक्शन हम आयोडीन से कराते हैं, ठीक है ना। और आयोडीन से कराएँगे तो यहाँ पर क्या बनाएगा, टी आई आई फोर बनाएगा। क्या बनाएगा ये, T I I four compound बनाता है। क्या बनाएगा, टी आई आई फोर, ठीक है, निकल टेट्रा आयोडाइड, ठीक है, टी आई आई फोर, ठीक है। ये जो टी आई आई फोर है, ये कंपाउंड को हम इसके अंदर ये कैसे बनेगा, यहाँ पर रिएक्शन कराई जाती है अबाउट फिफ्टी टू 250 टेम्परेचर पर रिएक्शन कराई जाती है, ठीक है। फिर ये जो टी आई आई फोर बना है इसको हम हीट करते हैं, टंगस्टन फिलामेंट से हम इसको हीट करते हैं 1400 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पर 1400 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर टंगस्टन का जो फिलामेंट है वो लाया जाता है, मतलब इस गैसेस कंपाउंड के अंदर, ठीक है, टंगस्टन का फिलामेंट मतलब बल्ब जला रहे हैं हम, ठीक है, टंगस्टन का जो फिलामेंट है उसको जलाते हैं यहाँ पर, तो आपका वापस हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पर टाइटेनियम सॉलिड फॉर्म में मिल जाएगा और आयोडीन गैस अगेन यहाँ से रिलीज हो जाती है। That's it. मतलब ये जो वेपर में चेंज हुआ है, ये वेपर सब्सटेंस आपका सेपरेट हो जाएगा और इम्प्योरिटीज वहीं रह जाएगी। तो वापस आपको टाइटेनियम जब हीट करेंगे अगेन इसको टंगस्टन फिलामेंट की प्रेजेंस में, तो आपको टाइटेनियम मेटल अगेन ऑब्टेन हो जाती है, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ पर METALS को प्यूरिफाई कर सकते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है अगर हम बात करें IJSO के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बेसिकली हमारे पास जो ये प्रोसेस है, डिफरेंट स्टेप्स है, इनका एक शॉर्ट और जो नोट्स हैं ये क्लास के, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हमारे लिए, because revision के लिए। और प्रोसेस हमारे पास नहीं पूछा जाता, हमारे पास पूछा जाता है क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या आता है कि which method is used in the purification of titanium, ठीक है। तो कौन सा मेथड यूज करेंगे, वॉन आर्कल मेथड, ठीक है। निकल के लिए कौन सा यूज करेंगे, मॉन्ड प्रोसेस, ठीक है। निकल कार्बोनिल बनता है, निकल कार्बोनिल को हम अगेन ब्रेक करते हैं तो क्या मिल जाता है हमें, वापस से निकल मेटल मिल जाती है सॉलिड फॉर्म में, impurities left behind in this, uh, solid state, ठीक है। यहाँ भी ऐसा ही होता है, ये गैसियस फॉर्म बनता है, सॉरी एक्वस नहीं बनता है, गैसियस फॉर्म में बनता है, ठीक है। और आपको इम्प्योरिटीज गैस में चेंज नहीं होती है और सब्सटेंस आपका यहाँ पर बन जाएगा वापस से प्योर, मतलब मेटल को हमने क्या कर लिया, प्योर कर लिया, ठीक है। तो ये आपका METALS AND NON-METAL चैप्टर कंप्लीट हुआ, ठीक है। इसी के साथ हम यहाँ पर फिनिश करते हैं। Thank you, have a nice day.